नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के लिए पड़ोसी देश से एक बहुत ही ज़्यादा बुरी न्यूज़ आ रही है। न्यूज़ ये है कि पड़ोसी देश बांग्लादेश में भारत के प्रोडक्ट के लिए बाइकॉट चल रहा है। वहाँ पर ये कैंपेन चलाया जा रहा है, boycott Indian product and boycott India, get out Indians, ऐसे करके वहाँ पे कैंपेन चल रही है। ये कैंपेन क्यों चल रही है, आइए समझते हैं इस मामले को पूरा विस्तार में। तो दोस्तों, ये कैंपेन दरअसल स्टार्ट ऐसे हुई कि वहाँ पर अभी हालिया सात जनवरी 2024 को वहाँ पर इलेक्शन के रिजल्ट आए हैं, जिसमें वहाँ पर प्रधानमंत्री शेख हसीना जीत कर आई हैं और उन्होंने प्रधानमंत्री का पद संभाल लिया है। और उन्होंने ये जो चुनाव जीता है, वहाँ पर उन्होंने टू थर्ड से ज़्यादा मेजोरिटी हासिल करी है, बहुत ही अच्छे मार्जिन से जीता हुआ है। अच्छा, टू थर्ड से वो कैसे जीते? वो इसलिए टू थर्ड से ज़्यादा मार्जिन से जीती हैं क्योंकि उनके सामने अपोजिशन ने चुनाव ही नहीं लड़ा। उनकी जो मेन अपोजिशन है वो है खालिदा जिया। अब खालिदा जिया ने चुनाव लड़ा क्यों नहीं, ये बताता हूँ। पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि बांग्लादेश में वैसे टोटल बयालीस पार्टियाँ हैं। अब मैं थोड़ा आपको पहले खालिदा जिया के बारे में बता दूँ तो आपको समझने में आसानी होगी। दोस्तों, सन 1971 में बांग्लादेश का जन्म हुआ। ये नया एक देश बना पाकिस्तान से अलग होकर। अब पाकिस्तान से अलग हुआ तो इसमें सबसे अहम भूमिका भारत की थी और बांग्लादेश में मुजीबुर रहमान नाम के एक व्यक्ति हैं, व्यक्ति थे, उनका मेन यहाँ पर रोल था, उनको फादर ऑफ नेशन बोला जाता है। वो अभी, अभी प्रधानमंत्री शेख हसीना के पिताजी थे और इनको भारत का हितैषी माना जाता था। शेख हसीना भी प्रो भारत हैं। उसी जगह ये जो खालिदा जिया हैं, इनके हस्बैंड का नाम है जियाउर रहमान। जियाउर रहमान बांग्लादेश की आर्मी में हुआ करते थे। इनके लिए ये बोला जाता है कि जियाउर रहमान ने मुजीबुर रहमान जो फादर ऑफ नेशन है, इनको हत, इनकी हत्या कर दी थी। और जियाउर रहमान और ये खालिदा जिया ये प्रो पाकिस्तान माने जाते हैं, यानी कि पाकिस्तान के समर्थक। तो शेख हसीना भारत के हितैषी हैं और खालिदा जिया पाकिस्तान की हितैषी हैं। अब खालिदा जिया ने चुनाव लड़ने से मना क्यों किया, ये समझते हैं। अब दरअसल खालिदा जिया का ये कहना था कि अभी प्रधानमंत्री शेख हसीना ने गद्दी पे बैठी हुई हैं तो जब ये अपनी सीट पे बैठी हुई हैं तो ये तो ये गवर्नमेंट में है तो ये एक निष्पक्ष चुनाव नहीं करा सकती हैं। तो ये अपना गवर्नमेंट मशीनरी का यूज़ करेंगे जिससे चुनाव प्रभावित हो जाएगा। इसलिए खालिदा जिया ये चाहती थी कि शेख हसीना एक इंटरिम गवर्नमेंट चलाएँ। इंटरिम गवर्नमेंट क्या होता है? इंटरिम गवर्नमेंट का मतलब एक केयर टेकर, मतलब कि एक एक ऐसी सरकार जिसका जिसका खुद की कोई सत्ता ना हो, जिनके अपने खुद के कोई डिसीजन ना हो, जैसे कि शेख हसीना खुद कोई इंटरफेयर ना कर सकें किसी भी तरह से चुनाव में। ये ये खालिदा जिया की एक डिमांड थी जिसको शेख हसीना ने नहीं माना। तो खालिदा जिया का ये कहना था कि जब आप हमारी ये बात नहीं मानेंगी तो चुनाव आप ही जीतेंगी, तो इससे अच्छा है कि अपोजिशन चुनाव लड़े ही नहीं। और वहाँ के अपोजिशन ने चुनाव नहीं लड़ा, जिसका परिणाम ये रहा कि शेख हसीना अच्छे मार्जिन से चुनाव जीत कर आ गई हैं। तो ये जो सेंटीमेंट फिर वहाँ पे भारत विरोधी डेवलप होने लगा कि भारत ने बांग्लादेश में चुनाव में इंटरफेयर किया है और शेख हसीना को चुनाव जितवा दिया है। तो इसीलिए वहाँ पर एक कैंपेन स्टार्ट हुई भारत के प्रोडक्ट को बाइकआउट करने की। ये कैंपेन स्टार्ट किसने करी? ये कैंपेन दरअसल स्टार्ट करी है खालिदा जिया के बेटे तारिक रहमान। तारिक रहमान जो ब्रिटेन में रहता है, ब्रिटेन में वो इसलिए रहता है क्योंकि उसे बांग्लादेश में आजीवन कारावास की सज़ा हो चुकी है, इसलिए वो बांग्लादेश में नहीं रहता है और ब्रिटेन में जाकर रह रहा है और वहाँ से वो ये कैंपेन चला रहा है boycott Indian product and out Indians. तो दोस्तों ये एक बहुत ही गंभीर विषय है भारत के लिए, क्योंकि अभी हाल ही में भारत की मालदीव से भी एक अच्छे रिश्ते नहीं हैं अभी, और बांग्लादेश से भी इस तरह की खबरें आ रही हैं। तो इस पे भारत को भी सोचना पड़ेगा कि हम अपने पड़ोसियों से कैसे रिश्ते रखें। दोस्तों इससे जुड़ी हुई कोई और डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।